कांग्रेस पार्टी एक जिम्मेदार पार्टी है और हमारी जिम्मेदारी बनती है कि दिल्ली के मतदाताओं को जिस तरीके से आम आदमी पार्टी भ्रमित कर रही है कि उनके वोट कट गए हैं, हमने इस चीज़ की इसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन में पिटीशन दायर किया है कि अरविंद केजरीवाल के ख़िलाफ़ और तमाम उन नेताओं के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाए, एफआईआर दर्ज की जाए, ताकि जो लोगों को भ्रमित किया जा रहा है, लोग परेशान हो रहे हैं, क्या उसकी स्थिति बनी हुई है, उससे रोका जा सके।
तो अभी जो ये भी जो आरोप है आम आदमी पार्टी द्वारा लगाए जा रहे हैं कि लोगों के नाम काटे गए हैं, तो इसे लेकर आप लोगों ने बात की?
देखिए, वो उसका एक प्रोसीजर होता है, इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है वो, लेकिन वो ये इस तरीके का प्रचार करना कि लोगों को भ्रम की स्थिति में पैदा करना कि उनके वोट कट गए हैं और केजरीवाल साहब उसको जुड़वाएंगे, आप चिंता मत कीजिए, ये एक बड़े गंभीर मसला है। और इलेक्शन कमीशन को हमने डिमांड किया कि वो इस तरीके का अपनी तरफ से एडवर्टीज़मेंट करके लोगों को ये बताएं कि इस तरीके का ये झूठा प्रचार है और ये झूठे लोग हैं। जिस तरीके से सरकार बनाई थी उन्होंने झूठ के बेस के ऊपर, फिर उसी तरीके से इलेक्शन से पहले ये एक इलेक्शन गिमिक है ये। Thank you.
5 साल और 4 साल में जो दिल्ली का हाल किया है, सीलिंग से bjp के लोग अपने आप को नहीं बचा सकते, एमसीडी के घंघोर भ्रष्टाचार से भाग नहीं सकते। अरविंद केजरीवाल सड़कों के गड्ढे, शिक्षा की स्थिति, चाहे वो स्वास्थ्य की हो चाहे पावर की, बिजली की हो, आज जिस तरीके से दिल्ली के लोग परेशान हैं तो उनकी अटेंशन कैसे डाइवर्ट की जाए। ये वही अरविंद केजरीवाल है जो जब रिजाइन करके भागे थे लोकपाल के नाम पर, तो 100 बार कान पकड़ पकड़ के दिल्ली वालों से माफ़ी मांगते थे। आज उनको समझ नहीं आ रहा दिल्ली वाले, क्योंकि दिल्ली के लोग बहुत समझदार और दानिश्वर हैं।
तो सर डिसीजन क्या लिया गया सर इस meeting में?
election commission जो है उसके एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से और एफएम से और दूसरे जो इस तरह के माध्यम है उनको इस्तेमाल करते हुए लोगों में जो भ्रम की स्थिति है उसको दूर करने का काम करेंगे, यह आश्वासन उन्होंने दिया।
अरुण जी, क्या लगता है कि आम आदमी पार्टी और bjp के वोट घटे हैं इसलिए कटे होने का प्रचार कर रहे हैं?
देखिए, घटे नहीं है, घटा तो उनका अपने पे से विश्वास है और वो विश्वास घटने की वजह से इस तरह से लोगों के अंदर भ्रम पैदा करना, लोगों के अंदर एक डर पैदा करना, मैं समझता हूँ इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि अगर लोग इस तरीके से भ्रमित हो रहे हैं या जो लोग झुग्गी झोपड़ी, अनऑथराइज कॉलोनी, ऐसी कॉलोनीज में रहते हैं, उनको एक डराने का काम कर रहे हैं। पिछली बार भी अरविंद केजरीवाल ने झुग्गी वालों को कहा था तुम्हें मकान बना के देंगे, अनऑथराइज कॉलोनी रेगुलराइज करेंगे, अब वो कोई काम नहीं किया तो वोटर।